नमस्कार। मनुष्य में प्रतिगत जो सोड़ा दोष है उसके कारण ही एक्जिमा रोग होता है। खान पान में गड़बड़ी, अजीर्ण, मांसाहार, डायबिटीज, ब्राइड्स डिजीज, गठिया, गर्म मौसम आदि के कारण भी यह रोग हो सकता है। अलग अलग व्यवसाय धंधों का रहन सहन भी इसका कारण बन सकता है, जैसे कि राज मजदूर, धोबी आदि के काम से या त्वचा को ज़्यादा रगड़ने से इस रोग का प्रारंभ हो सकता है। इस रोग के लक्षण हैं तेज खुजली और त्वचा में से स्राव का निकलना। यह सब होते हुए मनुष्य की प्रकृति में सोरा दोष का बीज होना चाहिए, तभी यह रोग होता है। एक्जिमा शरीर के किसी भाग में भी हो सकता है, अधिकतर कान, बगल, जननांगों तथा सिर में हुआ करता है। एक्जिमा के विषय में हम तीन भागों पर विचार करेंगे। पहला खुश्क एक्जिमा, जिसे ड्राई एक्जिमा कहते हैं। दूसरा तर या बहने वाला एक्जिमा, जिसे मॉइस्ट और वेट एक्जिमा कहते हैं। और तीसरा एक्जिमा का स्थान विशेष, जिसे लोकेलिटी ऑफ एक्जिमा कहा जाता है। आज इस वीडियो में हम ड्राई एक्जिमा को ठीक करने की मुख्य मुख्य होम्योपैथिक दवा की चर्चा करेंगे। वीडियो को पूरा अवश्य देखें ताकि आप पूरी तरह से समझ सकें। तो आइए समझ। सबसे पहली दवा सल्फर। यह जो दवा है इसके एक्जिमा की त्वचा खुश्क तथा छिछड़ेदार अर्थात ड्राई एंड स्केली होती है। खुजली और जलन तो सभी एक्जिमा में पाई जाती है, वह लक्षण इस दवा में भी है। रोगी के अन्य सामान्य लक्षण देख लेने चाहिए, जैसे कि सल्फर का रोगी गंदा मैला होता है, साफ सुथरा नहीं होता। इसके अंगों के सब छेद जैसे कि आंख के पलके, कान, नसिका सब लाल होते हैं। शरीर से बेहद बदबू आती है, हाथ पांव सिर में गर्मी की लहरें आती हैं, बिस्तर की गर्मी इससे बर्दाश्त नहीं होता। ग्यारह बजे के करीब भूख ऐसी सताती है कि वह बर्दाश्त से बाहर हो जाता है और पैरों में जलन होती है। और ऐसे लक्षण में हमें सल्फर को याद करना चाहिए। अगर ऐसा लक्षण मिले सल्फर देंगे तो आपका रोग ठीक हो जाएगा। दूसरा रश वेन. यह किसी प्रकार के भी एक्जिमा जैसे कि सिंपल, एक्यूट, जनरल और लोकल में अत्यंत उपयोगी दवा है। रस्टक्स का त्वचा पर जबरदस्त प्रभाव है, यह हम सभी जानते हैं। त्वचा पर दाने, फुंसियां हो जाती है, बहुत खुजली होती है। रस्टक्स के सारे लक्षण रस वेन में अत्यंत उग्र रूप से प्रकट होते हैं, इसलिए रस्टक्स के लक्षणों में खुश्क एक्जिमा में इसका उपयोग ज्यादा लाभप्रद है। अगर रसवेन उपलब्ध ना हो तो आप रस्टक्स का उपयोग कर सकते हैं, नहीं तो रसवेन ज्यादा उपयोगी साबित होता है। अगर एक्जिमा या फुंसियों में से पनीला स्राव निकले तो वह भी सूख कर छिलके बन जाते हैं। दो सौ शक्ति की औषधि प्रति हफ्ता या एक हज़ार पावर का आप महीने में एक बार इसका सेवन कर सकते हैं और ऐसे लक्षणों में यह बिल्कुल बहुत ज़्यादा मददगार साबित होता है। तीसरा दवा देखें तो एलुमिना।
बेहद खुश्की इस औषधि का चरित्रगत लक्षण है। इसमें त्वचा सूख जाती है, उसमें दरारें पड़ जाती है, वह सख्त हो जाती है और यही लक्षण इसके एक्जिमा में भी है। एक्जिमा को खुजलाते खुजलाते त्वचा छिल जाती है और इस छिलने से वहां फुंसियां बन जाती है। पहले त्वचा को खुजलाना फिर फुंसियां बनना, यह इस औषधि का विशिष्ट लक्षण है। पहले फुंसियां फिर खुजलाना, ऐसा बात इस दवा में बिल्कुल नहीं है। तो आपको समझा दूं कि पहले खुजलाहट होगा फिर फुंसियां बनेगा। अगर पहले फुंसियां बन रहा है फिर खुजलाहट हो रहा है तब आपको हीपर सल्फर देना है। खुश्की के इसके चरित्रगत लक्षण के कारण इसके एक्जिमा के साथ कब्ज की भी समस्या रहती है और ऐसे में एलुमिना होम्योपैथिक दवा बहुत ज्यादा लाभ पहुंचाता है। आगे देखें तो सोरिनम, इसका एक्जिमा खुश्क होता है, इस पर छिछरे अर्थात स्केल्स बनते रहते हैं। चेहरे पर, खोपड़ी पर कहीं भी एक्जिमा हो सकता है। इसके रोगी के सिर के बाल भी झड़ते हैं। एक्जिमा से जो स्राव निकलता है उसके ऊपर छिलका जम जाता है। इस छिलके के नीचे से जो स्राव निकलता रहता है उससे यह छिलका ऊपर उठ जाता है और उसके नीचे नए दाने बनते दिखलाई देते हैं। छिलकों के नीचे का स्राव पतला, बदबूदार तथा लगने वाला अर्थात जलन करने वाला होता है और ऊपर के छिलकों के साथ जमता जाता है। रोगी का कष्ट रात को बढ़ जाता है। खुजली तो इस दवा में होती ही है, साथ में जलन भी रहती है और ऐसे लक्षण में सोरिनम लाभ देता है। आगे देखें तो पेट्रोलियम, खुश्क अर्थात सूखा छिछरेदार एक्जिमा जिसमें दरारें पड़ जाए, उसमें खून दिखे परंतु स्राव या तो बिल्कुल ना हो या अत्यंत नाम मात्र का हो। ऐसा एक्जिमा जो गर्मी के मौसम में अचानक गायब हो जाए और सर्दी के मौसम में प्रकट हो जाए, रोगी के हाथ तथा कान के पीछे के भाग खुश्की के कारण फट जाते हों। सबसे इंपॉर्टेंट बात, गर्मी में उसका एक्जिमा खत्म हो जाएगा और ठंड आते आते एक्जिमा प्रकट हो जाएगा और ऐसे लक्षण में पेट्रोलियम होम्योपैथिक दवा बहुत ज्यादा उपयोगी है। आगे मेजेरियम, यह सिर के एक्जिमा में विशेष उपयोगी है। सिर पर चमड़े के छिलके जम जाते हैं, उसके नीचे गाढ़ा सफेद मवाद जमा हो जाता है। इसके साथ सिर के बाल लिपट कर जटा की तरह जम जाते हैं। यह मवाद बदबूदार होता है, इसमें कृमि भी उत्पन्न हो सकते हैं। शरीर में जहां जहां बाल है वहां वहां एक्जिमा हो सकता है और ऐसे विशेष लक्षण पे मेजेरियम होम्योपैथिक दवा बहुत लाभ देता है। आगे देखें टेलुरियम, कान के पीछे के एक्जिमा में यह दवा बहुत उपयोगी है। एक्जिमा में अंगूठी की तरह के गोल गोल निशान पड़ते हैं। बार्बर्स इच अर्थात नाई के उस तरह से जो खुजली होती है उसमें भी यह दवा बहुत ज्यादा उपयोगी है। हाथ पांव की खुजली तथा एक्जिमा में इससे बहुत ज्यादा लाभ होता है और दाद की यह बहुत ज्यादा उत्तम औषधि है। जहां दाद है वहां टेलुरियम का प्रयोग हम अवश्य करते हैं। एक अंतिम दवा बता रहा हूं, कैल्केरिया सल्फ। बच्चों के खुश्क एक्जिमा में यह बहुत ज्यादा उपयोगी है। एक्जिमा पर पीली पस के छिलके और छिछड़े अर्थात क्रस्ट और स्केल्स जम जाते हैं। सिर पर छोटी छोटी फुंसियां हो जाती हैं जिसमें खुजलाने से खून निकलता है। जहां भी पीला पस हो वहां कैल्केरिया सल्फ देना बहुत ज़्यादा उपयोगी रहता है। तो यह बच्चों के एक्जिमा में जहां पीला पस, छिलके, छिछड़े दिखे वहां आप कैल्केरिया सल्फ का उपयोग कीजिएगा। इस वीडियो में हमने ड्राई एक्जिमा की मुख्य मुख्य होम्योपैथिक दवा की चर्चा की है। मैं अगला वीडियो में वेट एक्जिमा की मुख्य मुख्य होम्योपैथिक दवा की चर्चा करूंगा कि किन लक्षणों पर कौन सी दवा दी जाती है। आशा करता हूं आपको यह वीडियो मेरी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।